है, 2nd grade 1st grade आने वाली है, आरएस की वैकेंसी पड़ी, बहुत सारी भर्ती आने वाली है। मैं हमेशा कहता हूं कि कंपटीशन बड़ा निर्दयी होता है, आपके रोने धोने से किसी को कोई मतलब नहीं। आपकी तैयारी बेहतर होगी, आप बढ़िया करोगे, गलतियों को सुधार करोगे, लगे रहोगे तो निश्चित रूप से आप अपना काम बना दोगे। अगर आपका 1st grade का इंटरेस्ट है, आपका सब्जेक्ट आपकी रुचि के अनुसार आपने एमए करी है, तो आप 1st grade और 2nd grade दोनों में प्रायोरिटी में 1st grade को रख सकते हैं। और 1st grade की भर्ती भी बहुत जल्दी आने वाली है और उसकी बहुत बढ़िया तैयारी आप अभी से शुरू कर सकते हैं। तो दोनों की अगर बात आती है तो आपकी रुचि के ऊपर है, तो ये आपके ऊपर संपूर्ण रूप से ये तय आप खुद करोगे आपकी रुचि किसमें है, क्योंकि रुचि से इतर कुछ नहीं। मैं आप जो कहूँगा वो ज़रूरी नहीं कि वो आपके लिए एक प्रकार से ठीक हो, क्योंकि <clears throat> अगर आपका 2nd grade आपने पहले दिया है या 1st grade आपने पहले दिया और बहुत कम मार्जिन से रहे हैं, तो जिससे भी आप कम मार्जिन से रहे उसको आप फॉलो कीजिए। 2nd grade में कम मार्जिन से रहे तो 2nd grade को फॉलो कीजिए, 1st grade में कम मार्जिन से रहे तो 1st grade को फॉलो कीजिए। अच्छा, पहली चीज़ ये होती है कि अगर आपने पहले ये दोनों ही नहीं दिए हैं और अभी आपकी स्थिति ये है कि इनमें से कौन सी करें, तो सबसे बड़ी बात इसमें ये है कि अगर आपको एक सब्जेक्ट अच्छा लगता है, जैसे आपका मान लो लिटरेचर है, तो लिटरेचर है तो आप इन दोनों की एक साथ कर सकते हो। लेकिन लिटरेचर नहीं है और मान लो हिंदी वगैरह है और सामाजिक बन रही है, तो आप कोई इनमें से दोनों में से एक करें। और मैं तो ये कहूँगा कि 2nd grade की तुलना में अगर आपकी सब्जेक्ट में थोड़ी बहुत भी रुचि और आपने अपने पसंदीदा सब्जेक्ट से एमए करी है, तो आप 2nd grade की बजाय किसके ऊपर ध्यान दें, 1st grade के ऊपर ध्यान दें। ठीक है, तो उम्मीद कर रहा हूँ कि आपकी ये दोनों चीज़ें जो बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ गई होगी कि 1st grade करना है या आपको 2nd grade करना है। ठीक है, अच्छा, पटवारी की किसी की अच्छी करी भी तो कर सकता है, अभी पटवारी के बारे में कुछ भी बताना ठीक नहीं है, किसकी करूं किसकी नहीं करूं, ये सोल रूप से आपका डिसीजन है। विद्यार्थियों, इस डिसीजन को बहुत ध्यान से समझ के लेना, क्योंकि अगर आप इसमें जल्दबाजी करोगे तो निश्चित रूप से आप जो है वो नुकसान में रहोगे। और सभी में टांग मत अड़ाना, मेरा कहने का मतलब ये है कि इसमें से आप जो भी चुनो फिर वो उसके ऊपर ही रहना। ठीक है, एप्लीकेशन का नाम हिस्ट्री पॉइंट है, आप हिस्ट्री पॉइंट लिखोगे प्ले स्टोर पे तो आपको मिल जाएगा हिस्ट्री पॉइंट। ठीक है, ये मेरा स्वयं का एप्लीकेशन है। मैं इतना मानता हूँ कि समझदार व्यक्ति को एक सामान्य हिंट भी खूब होता है, और जो ना समझ है, जो एक समझना ही नहीं चाहते, उनके लिए रेल की लाइट भी कमज़ोर पड़ जाती है। और आपने बीए, बीए कुछ किया ही नहीं, केवल 12वीं पास ही है, तो आपके सामने REET के अलावा अभी हाल फिलहाल कोई ऑप्शन नहीं है। आप योद्धा लोग जो होते हैं, जो शूरवीर होते हैं, वो पीछे नहीं देखते हैं, वो आगे बढ़ देखते हैं, क्योंकि आगे भी शत्रु को पराजित करना होता है। पीछे देख के आगे बढ़ोगे तो फिर गिरोगे आप। और ये कंपटीशन जितने भी हैं ये बड़े निर्दयी है, बड़े क्रूर हैं, यहाँ पे किसी को किसी के ऊपर कोई दया नहीं आती है। इसलिए पीछे की चीज़ें छोड़ के आगे बढ़िए। और सबसे बेस्ट ऑप्शन यही होता है, मैं तो हर बार कहता हूँ कि जितने भी यूट्यूब चैनल्स हैं, ये जितने भी आपके टेलीग्राम चैनल वगैरह है, सब ठीक है, लेकिन जहाँ कहीं भी ऐसे फालतू आंकलन होते हैं उनसे थोड़ा बचिए और अपना काम है वो उस पर ध्यान दीजिए।